श्रमिक कार्ड या मजदूर कार्ड आप कैसे बनवाएंगे, आपको पूरा डिटेल इस वीडियो में देने वाले हैं। किसान क्रेडिट कार्ड बनवाने की प्रक्रिया क्या रहती है, आवश्यक दस्तावेज क्या होता है, पूरा डिटेल देखेंगे। यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें। श्रमिक कार्ड बनवाने के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या क्या होता है जानते हैं। सबसे पहले आपको श्रम विभाग से एक फार्म लेना होगा। उसके बाद ration card, Aadhaar card, voter card, voter I D card, एक पासपोर्ट साइज फोटो, ठेकेदार अथवा नियोजक का कम से कम नब्बे दिन कार्य करने का प्रमाण पत्र, अर्थात जहां आपने ठेकेदार के अंदर या कोई भी नियोजक के अंदर काम किया है तो नब्बे दिन का कार्य का प्रमाण पत्र आपको एक दिया जाएगा ठेकेदार द्वारा, वो प्रमाण पत्र आपको देने होंगे। इसके अलावा ठेकेदार या नियोजक का एक I D प्रमाण पत्र रहेगा। इसके अलावा ठेकेदार द्वारा एक रिपोर्ट तैयार किया जाएगा आपके काम का। ये डॉक्यूमेंट आपको देने होंगे, ये आवश्यक डॉक्यूमेंट है। यदि आप एक मजदूर हैं और आप मजदूरी का काम करते हैं तो आप अपने ठेकेदार तथा नियोजक के लेटर पैड के आधार पर मजदूरी कार्ड बनवा सकते हैं। मजदूरी कार्ड के बहुत सारे फायदे हैं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से मजदूर कार्ड के फायदे के बारे में जान सकेंगे या लास्ट में स्क्रीन पर वीडियो आएगा फायदे क्या क्या हैं उसके बारे में आप जान सकेंगे। ठेकेदार के रिपोर्ट के आधार पर आपका श्रमिक कार्ड बनेगा। ठेकेदार द्वारा आपकी पूरी जानकारी दी जाएगी जिसके आधार पर मजदूर मजदूर कार्ड बनाया जाता है। आपकी पूरी रिपोर्ट तैयार हो जाने पर आपको श्रम विभाग से एक आवेदन लेना होगा और उस आवेदन को आपको भरने होंगे, जिसमें चार फार्म दिया जाएगा श्रम विभाग के तरफ से। विभाग द्वारा जारी फार्म में आपकी पूरी जानकारी होगी। इसके अलावा आवेदन फार्म में ठेकेदार का सिग्नेचर और सील भी लगेगा। कुल चार फार्म विभाग के तरफ से दिया जाएगा जो कि आपके द्वारा भरा जाएगा, उसमें ठेकेदार का सिग्नेचर और सील भी रहेगा। फार्म में ठेकेदार के कार्य की श्रेणी भी होगी, अर्थात ठेकेदार कौन से श्रेणी का है वो भी इसमें लिखना होगा। आप अपने फार्म को अपने जिले के श्रम कार्यालय में जमा करेंगे।
इसके बाद आपके जानकारी की जांच की जाएगी श्रम विभाग द्वारा, श्रम कार्यालय द्वारा। यदि सभी जानकारी सही होगी तो आपका मजदूर कार्ड बन जाएगा और आप पूरा लाभ ले सकेंगे। यदि किसी कारणवश कोई दस्तावेज की कमी हो जाती है और आपका फॉर्म अप्रूव नहीं होता है, अर्थात रिजेक्ट हो जाता है, तो यह रिजेक्ट नहीं होता है आपको, बल्कि जो दस्तावेज की कमी है वो आपको जमा करने होंगे या आपको या आपको फॉर्म जो है वापस दे दी जाएगी और आप उसमें सुधार करके दोबारा आवेदन कर सकेंगे। यदि आपका फॉर्म अप्रूव हो जाता है, पूरी तरह से सही सही हो जाता है जमा, तो आपको इसके लिए कुछ शुल्क देने होंगे और ये शुल्क ज़्यादा नहीं रहता है, सौ रुपये के आसपास शुल्क रहता है, जिसे आप नकद में दे सकते हैं या डिमांड ड्राफ्ट के रूप में दे सकते हैं। डिमांड ड्राफ्ट के रूप में देना ज़्यादा उचित रहता है। अधिक जानकारी के लिए आप अपने ज़िले के श्रम कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। वहाँ श्रम कार्ड कैसे बनवाएंगे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। यदि जानकारी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें।